नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama Tv पे। मैं पूनम आपके साथ। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी के आठवें समन का जवाब भेजा है। मुख्यमंत्री के जवाब के साथ मुख्यमंत्री सचिवालय से एक कर्मचारी ईडी दफ्तर पहुंचा है। हेमंत सोरेन की ओर से भेजे पत्र में क्या है अभी स्पष्ट नहीं हो पाया है। बता दें कि शनिवार को ईडी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आठवां समन भेजा था। ईडी ने इस पत्र में हेमंत सोरेन से अब तक पूछताछ के लिए नहीं आने का कारण पूछा था। हेमंत सोरेन से इस मामले में जवाब देने के लिए 16 से 20 जनवरी तक का समय दिया गया था। ईडी ने कहा था 16 से 20 जनवरी तक या तो खुद आए या ईडी को उनके पास आना पड़ेगा। अब समय से पहले ही सीएम ने चिट्ठी भेज दी है। हालांकि सीएम खुद दी गई समय अवधि के दौरान उपस्थित होंगे या नहीं, इसे लेकर अभी भी संशय है। इससे पहले ईडी ने 29 दिसंबर को सातवां समन जारी किया था, जिसमें ईडी ने हेमंत सोरेन को कहा था कि आपको पीएमएलए की धारा 50 के तहत बयान दर्ज कराने का आखिरी मौका दिया जा रहा है। आपको तिथि, समय और जगह तय करके बताएं। ईडी के अधिकारी वहीं आकर पूछताछ करेंगे। इस समन के जवाब के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को 2 दिन में कार्यालय में लिखित जानकारी देने को कहा गया था। इस समन के विरोध में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने ईडी को पत्र भेजा था। उन्होंने समन को गैरकानूनी बताया है। उन्होंने ईडी पर मीडिया ट्रायल कराने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा कि उन्हें समन मिलने से पहले मीडिया में समन की बातें चली जाती हैं। ऐसा उनकी छवि को धूमिल करने और सरकार को अस्थिर करने के लिए किया जा रहा है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भले ही समन के बाद ईडी के समक्ष पेश न हुए हों, लेकिन समय-समय पर चिट्ठी भेजकर ईडी की कार्यशैली पर सवाल उठाते रहे हैं। जमीन घोटाले से जुड़े मामले में ईडी सीएम से सवाल जवाब करना चाहती है। ईडी ने अपने सातवें समन में कहा था कि बड़गाई अंचल के उपनिरीक्षक भानु प्रताप प्रसाद के घर से छापेमारी में जमीन से जुड़े कई अहम दस्तावेज मिले थे। इसी मामले में आपकी संपत्ति का भी विवरण प्राप्त करना है, इसलिए पूछताछ जरूरी है क्योंकि ये सरकारी दस्तावेजों से छेड़छाड़ का मामला है। इसी के साथ बने Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।